हेलो फ्रेंज तो आज एक बार फिल से बहुत ही जादा इजी और बहुत ही जादा टेस्टी नास्ते की रेशिपी लेकर हम आये हैं और ये नास्ता जो है गेहु के आटे से बना है तो बहुत ही जादा टेस्टी लगता है और साथ ही साथ ये हल्दी भी है बनाना बहुत ही जाधा असान है, तो आई इसे बनाना शुरू करते हैं, और देखते हैं इसे कैसे बनाया ज़ता है, तो इसके लिए एक आलू ले लिया है, ये कच्चा आलू है, इसे हम छील के और धोलेंगे, फिरिया पें ग्रेटर ले लिया है, और उसका जो सबसे मोटा वाला होल होता है उससे हम ग्रेट करेंगे यानि कि कदू कस करेंगे और आलू को कदू कस करने के बाद इसे पानी में रखें हो सके तो इसे पानी में कदू कस करें ने तो आलू जो है वो लालो ने लग जाते हैं तो यह देखिए मोटा लच्छा बन तो 3-4 लेसन हैं, इसे हम भून लेंगे और जब लेसन हमारे अपग जाएगा, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू, जो हमने कद्दुकस करके रखा था, तो यहां पे गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे, और आलू को हम लो फ्लेम पे थोड़ा देर भून लेंगे, इस इस नाश्ते में आलू को उबाला नहीं है ये नाश्ता हम कच्चे आलू से बनाएंगे जब आप इसे कच्चे आलू से बनाएंगे न तो इसका टेस्ट बहुत ज़ादा बढ़ी आएगा आलू को जब हम भून लेंगे लगबख 4-5 मिनट भूनना है इसके बाद हम इसमें ड पकना चाहिए ये देखे आलू यहां पे लगबख आदा से ज़ादा पक चुका है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम ओवर्कुक नहीं करेंगे मतलब हम इसे बहुत ज़ादा नहीं पकाएंगे पानी जो इसमें था वो भी सूख चुका है पूरी तरह से तो अब हम गैस की फ्लेम को आफ कर देते हैं और आलू को निकालके हम इसे ठंडा कर लेंगे तो इसे गरम नहीं होना चाहिए इसे पूरी तरह ठंडा कर लेना है इसके बाद हम निकाल लेंगे इसे एक प्लेट में और अब हमने ले लिया है एक बूल इसमें हम ले लेंगे एक कप हूं का आठा और इसमें हम डालेंगे आधा कप चावल का आठा डालने से यह नाश्ता जो है वो क्रिस्पी बनेगा फिर नमक ले लिया है आधा चमश नमक और यहां हम थोड़ी सी हल्दी भी डाल रहे हैं फिर हम ले लेंगे यहां पे कुटी हुई लाल मिर्च और इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और हम इसमें कोई मसाले एड नहीं कर रहे हैं वस इतने मसाले से ही यह नाश्ता जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा फिर हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका बै बना रहे हैं आप उस हिसाब से आटा और चावल का अटा ले सकते हैं अगर जादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप इसकी कौंटिटी बढ़ा सकते हैं फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर त्यार करें और एकदम पतला और एकदम गाड़ा फिर हमने ले लिया है थोड़ा सा बीन, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरा दिनिया, फिर हमने जो आलू पहले पका के रखा था वो डाल देंगे, पिर इन सारी चीजों को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, फ्रेंट्स ये हमारा बैटर तयार हो गया है, एकदम पतला भी नहीं है और एकदम घाढ़ा भी नहीं है, तो इस तरह से हम इसका बैटर बना लेंगे, फिर हमने एक पैन ले लिया है और उसे हम गर्म कर लेंगे, फिर इसमें हम डाल देंगे एक शमच तेल और यहां पे ले लिए है थोड़ी सी राई इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक शमच सफेद तिल इससे नाश्ता करंची भी होगा और देखने में भी अच्छा लगेगा और तिल का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है फिर इसके बाद हम इसमें बैटर डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम लो पे ही रखेंगे और इस तरह से हम फैला देंगे ताकि यह कहीं से मोटा या पतला ना हो चारु तरप से एक बराबर कर लेंगे हम इसे अगर आपके पास छोटा या बड़ा पैन है तो आप उसमें भी बना सकते हैं अब हम उपर से डाल देंगे इसमें थोड़ी सी तिल तो तिल हमने पहले डाली थी वो एक साइट पे और दूसरी साइट पे भी हम थोड़ी सी तिल डाल देंगे फिर हम इसे ढख करके लगवग तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे तो तीन से चार मिनट में ये एक साइट पे अच्छी तरह से फग जाएगा क्योंकि लो फ्लेम पे हैं तो ये बहुत ही कुरकुरा बनेगा फिर इसे पलटके हम ढख करके दूसरे साइट पे भी तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे और इस तरह से हमारा ये टेस्टी नास्ता बनकर त्यार हो जाएगा ये देखिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और देखने में भी बहुत ज़्यादा यमी लग रहा है तो इसे आप ट्राइ करिए घर में सबको बनाकर खिलाएगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर करिए और बने रही है मेरे शैनल पे नई नई रेसिपीज देखने के लिए और वे बहुत सारी यमी और टेस्टी रेसिपीज आपको मेरे शैनल पे मिल जाएगी को आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में टेक केर